Hello everyone, welcome back to my channel Insight Law. आज हम बात करने वाले हैं जूरिस्प्रूडेंस की सीरीज़ में हिस्टोरिकल स्कूल की, a very important school of jurisprudence and बहुत इंटरेस्टिंग और बड़ा छोटा सा स्कूल है, बहुत आसानी से याद हो जाती हैं सारी चीज़ें। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन की बात करेंगे कि भाई हिस्टोरिकल स्कूल क्या है क्या नहीं है। देखिए, आपको याद होगा कि हमने एनालिटिकल स्कूल पढ़ा था। अगर आपने एनालिटिकल स्कूल नहीं पढ़ा है तो ऊपर आई बटन में आपको जो है वीडियो का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप एनालिटिकल स्कूल पढ़ सकते हैं। देखिए, एनालिटिकल स्कूल हमें ये कहता था कि कानून जो हमारी सरकार ने बना दिया ना, सॉवरेन ने बना दिया, that it is whatever they are saying that is the law for us. ये एनालिटिकल स्कूल कहता था। लेकिन हिस्टोरिकल स्कूल की भी ना काफ़ी सिमिलर अप्रोच है, बट यहाँ पे क्या गलती करी थी एनालिटिकल स्कूल में प्रोपाउंडर्स ने, उन्होंने कहीं की भी हिस्ट्री, वहाँ के कस्टम्स, उन सबको बहुत ज़्यादा निगलेक्ट कर दिया था। हिस्टोरिकल स्कूल उस पार्ट पर फोकस करता है। सो when you see कि अगर हम ये देखें कि हिस्टोरिकल स्कूल और एनालिटिकल स्कूल अगर हैंड इन हैंड जाएँ तो बहुत अच्छे लॉज बन सकते हैं। हिस्टोरिकल स्कूल इज बेसिकली ये कहता है कि किसी भी जगह का कानून वहाँ की हिस्ट्री से, जो उनके पास एक्सपीरियंसेस हैं, उससे मिलकर डेवलप होता है। ये बात हिस्टोरिकल स्कूल कहता है। बाकी आपको याद रखना बड़ा आसान है, हिस्टोरिकल नाम ही उसका ये है, याद आसानी से हो जाता है। यहाँ पे जब हिस्टोरिकल स्कूल का जो कॉन्सेप्ट है या जो ओरिजिन होता है वो ऐसे हुआ था कि जो नेचुरल लॉ की थेरीज थी ना, उनके अगेंस्ट में जो रिएक्शंस आ रहे थे, नहीं ऐसे नहीं ऐसा होना चाहिए, उस रिएक्शंस ने जो है फाउंडेशन का काम करा था फॉर एनालिटिक, फॉर जो हिस्टोरिकल स्कूल। ठीक है, प्रोफेसर डायस ने भी यही बात कही है कि that it is reaction against the natural law theories can be said to be the basis of several important principles of historical school. ठीक है, इसको एनालिटिकल लीगल पॉजिटिविज्म का रिएक्शन बहुत क्लियरली माना जाता है। ठीक है, काफ़ी जो प्रोपाउंडर्स हैं या हमारे ओपिनियंस हैं या थिंकर्स हैं हिस्टोरिकल स्कूल की, उन्होंने भी ये बात कही है कि it is an reaction against the analytical legal positivism. अब बात है कि क्या इनमें से कुछ क्वेश्चन एग्जाम में आने वाला है, नेट में या सीयूईटी में? नहीं, डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आने वाला है, बट आजकल हमें पता है स्टेटमेंट वन एंड स्टेटमेंट टू के क्वेश्चंस आ रहे हैं, एजर्शन एंड रीजनिंग के क्वेश्चंस आ रहे हैं, उनमें इन चीज़ों से लेकर स्टेटमेंट्स बन जाते हैं। ठीक है, बाकी if you are, uh, you know new over here, आपको नहीं पता है, हमारा व्हाट्सएप ग्रुप चल रहा है सीयूईटी के लिए, जहाँ पर हम एक रोज़ एक पी वाई क्यू पोस्ट करते हैं, सारे रेलिवेंट प्रैक्टिस क्वेश्चंस हम भेजते हैं, and we are planning to make a same group for UGC NET as well. तो आप मुझे ये बताएंगे कमेंट सेक्शन में कि आप किस एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, so accordingly we can guide you. ठीक है, चलिए अब हम बात करने वाले हैं कि हमारे चीफ प्रोपाउंडर्स कौन हैं इस, अ, स्कूल के। सबसे पहले हम बात करेंगे मॉन्टेस्क्यू की। Frederick Carl von Savigny, a very very important person, UGC sorry CUET का पी वाई क्यू है, उसने चार आपको क्या दिया है, चार, अ, जूरिस्ट के नाम दिए हैं एंड उसमें बोला कि इनमें से इंपॉर्टेंट फिगर कौन सा है हिस्टोरिकल स्कूल के लिए, तो उसका आंसर सेविग्नी है। ऐसे क्वेश्चंस भी आए हैं। और सर हेनरी मेन, आपकी जब भी <clears throat> काफ़ी बार क्वेश्चन एग्जाम में ना ऐसे आने लगे हैं कि मैंने पिछली वीडियोस में भी कहा है क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में, तो आपको इनके ईयर्स याद रखने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब भी आप जूरिस्प्रूडेंस में static society, progressive society word किसी भी क्वेश्चन में पढ़ते हैं, ठीक है, ये कॉन्सेप्ट दिया ही हेनरी मेन ने है, इसका ध्यान रखना है। सो कहीं पे भी अगर क्वेश्चन आता है कि who has said the following या who has given the following statement और उसमें स्टैटिक या प्रोग्रेसिव सोसाइटी का आ, से रिलेटेड कोई बात करी गई है, तो वो हेनरी मेन ने ही कही है, ठीक है। और कहीं सिर्फ मेन लिखा आता है, कहीं सिर्फ हेनरी लिखा आता है, तो don't get confuse, it is sir Henry Maine पूरा नाम उनका, ठीक है। चलिए सबसे पहले मॉन्टेस्क्यू की बात करने वाले हैं। मॉन्टेस्क्यू ने क्या करा था, हिस्टोरिकल स्कूल का ग्राउंड वर्क करा था, जितना भी रेलेवेंट काम था फ्रांस में। उन्होंने ये कहा था कि उनके हिसाब से कानून जब तक मीनिंगफुल नहीं होगा, जब तक वो वहाँ के लोगों की जो डिमांड्स हैं उनको पूरी नहीं करेगा, सोशल डिमांड क्या है, पॉलिटिकल डिमांड क्या है, एनवायरमेंटल से रिलेटेड क्या डिमांड है, उनके हिसाब से अगर किसी कानून में उसकी हिस्ट्री, ठीक है, उसके पास्ट एक्सपीरियंसेस रिफ्लेक्ट नहीं होते हैं तो वो बंजर है, वो बाढ़ जगह है एकदम से, ठीक है। ये बात उन्होंने कही थी। इन्होंने ये कहा था कि जो हमें पता है हमारी सोसाइटी बहुत जल्दी डेवलप करती रहती है, इवॉल्व करती रहती है, तो जो हमारे लॉज होने चाहिए वो ऐसे नेचर की होने चाहिए कि हमारी सोसाइटी जो चेंज हो रही है, with the changing of the society, वो उससे क्या कर सके, उसे अडाप्ट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, उन्होंने आगे हमें बोला था सोसाइटी की जो है उससे अडाप्ट करनी चाहिए चेंजिंग लॉ से, और उन्होंने कोई स्पेसिफिक थेरी नहीं दी, जैसे किसी ने दी कमांड थेरी दे दी, किसी ने वोल्टेज दे दी है, उसके बाद आपके सो, सोशल सॉलिडारिटी की बात हुई है, ऐसी कोई स्पेसिफिक थेरी का नाम नहीं दिया उन्होंने, बस एक स्टेटमेंट्स की तरह दिए हैं, अपनी फिलॉसफी दी है, और उस फिलॉसफी में उन्होंने लॉ और सोसाइटी को कैसे लिंक करना है वो बताया। उन्होंने ये बोला है कि लॉज ऐसे होने चाहिए कि समय के हिसाब से जैसे जैसे लोगों की नीड बदल रही है, ठीक है, समय के हिसाब से कानून को भी, लॉ को भी उसी नीड को सेटिस्फाई करने के लिए बदलते रहना चाहिए। हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा है एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ में और कॉन्स्टिट्यूशन में भी, theory of separation of powers, बहुत इंपॉर्टेंट है, वर्ल्ड वाइड कॉन्स्टिट्यूशंस में यूज़ किया जा रहा है इसको। इसका जो पहली बार जो कॉन्सेप्ट दिया था सेपरेशन ऑफ पावर्स का, मॉन्टेस्क्यू ने दिया था, और UGC NET और सीयूईटी दोनों में आ जाता है ये क्वेश्चन कि सेपरेशन ऑफ पावर्स की थ्योरी किसने दी थी। ये जो हम थ्योरीज के नाम मैं पढ़ रही हूँ, मैं आपको बार बार बोलती हूँ कि याद कर लो, याद कर लो, क्यों? क्योंकि एग्जाम में आ जाता है कमांड थ्योरी किसने दी थी। सो you should know, आपको बाय हार्ट पता होना चाहिए, याद होना चाहिए। आपको पहली कोशिश यही करनी है कि आप समझ लो और उससे आप उसके आदमी की इतना अच्छे से आपको उसकी फिलॉसफी और थ्योरी का नाम याद हो जाए कि आप अपने आप रिलेट कर सकते हो। बट आपको नहीं हो पा रहा है ऐसे याद और बहुत कम टाइम है एग्जाम में, तो रटो बेटा, फिर तो रटना ही पड़ेगा और रटना पड़ता है, ठीक है। चलो उसके बाद मॉन्टेस्क्यू की one of the very well known and famous books of is the spirit of laws, ठीक है, बहुत बेहतरीन किताब है और बहुत ज़्यादा फेमस बुक है। और again same thing, P Y Qs, P Y Qs बहुत आते हैं एग्जाम में, आता है ये किताब किसने लिखी थी, who was the author of this book. तो आपको मेजर देखो, आप सब ऑथर्स की किताबें तो याद नहीं रख सकते हो, बट आपको इसका पूरा ध्यान रखना है कि मेजर ऑथर्स की किताबें तो आप याद रख ही लें, ठीक है। ये, अ, मॉन्टेस्क्यू हैं, ऑस्टिन हो गए, जेरेमी बेंथम हो गए, इनकी आपको बेटा याद करनी है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद हम बात करेंगे Frederick Carl von Savigny, F K von Savigny, ठीक है। इनको हिस्टोरिकल स्कूल का फाउंडर माना जाता है। अब इन्होंने जो थ्योरी दी थी वो क्या दी थी, इन्होंने दी थी वोल्कजीस्ट थ्योरी। इन्होंने बोला था कि जो लॉज बनने चाहिए ना वो लोगों की जनरल will के हिसाब से बनने चाहिए। जैसे हिस्टोरिकल स्कूल यहाँ पर एनालिटिकल से रिजेंबल कर रहा है। याद है जेरेमी बेंथम ने ये कहा था कि कानून ऐसे बनना चाहिए जिससे मैक्सिमम लोगों को हैप्पीनेस मिले एंड मिनिमम लोगों को पेन मिले। तो वही चीज़ यहाँ पर भी रिजेंबल कर रही है कि लॉज आपके हमेशा ऐसे बनने चाहिए जो जनरल will पर आधारित हो, यानी कि जनरल will को सेटिस्फाई कर रहे हो, वो लॉज बनने चाहिए। और उन्होंने एक और स्टेटमेंट दिया था, law grows with the growth of people. जैसे लोग ज़िंदगी में आगे बढ़ रहे हैं उसके साथ साथ कानून भी बढ़ता है, उनकी स्ट्रेंथ, ठीक है। पीपल जीते हैं, मरते हैं, नेशन अपनी इंडिविजुअलिटी को लूज करता है, चाहे कुछ भी होता है, बट समय के अनुसार जो है कानून को बदलते रहना चाहिए। The law should change as per the general will of the people. लोगों की क्या ज़रूरतें हैं, क्या डिमांड है, उसके हिसाब से लॉ को क्या करना चाहिए, बदलते रहना चाहिए। According to him, first we should do a historical study of law and codification, and codification is legislation should be done after. आप पहले किसी भी जगह की हिस्टोरिकल एस्पेक्ट्स को पढ़ो, पहले हमने ये लॉ बनाया, हमें इससे ये फ़ायदा हुआ, इससे ये नुकसान था, यहाँ पर ये एक लूप होल रह गया था, we need to fulfil this loop hole, ये लॉ बनाया था, ऐसे कलेश हो गए थे, ऐसे दंगे हो गए थे। आप आदमी, आपको हिस्ट्री क्यों पढ़ाई जाती है? आदमी हिस्ट्री इसीलिए पढ़ता है ताकि वो अपने पास्ट एक्सपीरियंसेस से चीज़ें सीख सके कि मैंने पास्ट में जो गलती करी है, मेरे से पहले आने वाले लोगों ने पास्ट में जो गलती करी थी उससे हमने क्या सीखा है, उससे हम कैसे प्रोग्रेस कर रहे हैं, इसलिए हिस्ट्री पढ़ी जाती है। यही बात जो है सेविग्नी ने कही थी, ठीक है। सेविग्नी ने ये बात बहुत क्लियरली कही थी कि किसी भी देश का जो लीगल सिस्टम है वो वहाँ के लोगों की स्पिरिट, या स्पिरिट क्या डिनोट कर रहा है, या will, spelling mistake है, एक ही एस होगा, will denote कर रहा है, ठीक है, कि कोई भी देश के लीगल सिस्टम जो है वो वहाँ के लोगों की विल के हिसाब से होता है, ठीक है।
अब क्रिटिसिज्म ऑब्वियसली हर कोई क्रिटिसाइज़ किया करता ही है, सबने कर रखा है एक दूसरे क्रिटिसाइज, बट यहाँ एक चीज़ बड़ी फनी है, यहाँ पे इन्होंने अपने खुद से खुद को भी क्रिटिसाइज़ कर रखा है, ठीक है। He himself was a protagonist and उन्होंने क्या कहा था, वो ये कह रहे थे कि हाँ ठीक है भाई लॉ हिस्ट्री से बनने चाहिए, ऐसे बनने चाहिए, समय के अनुसार बदलें ये वो, बट सेम टाइम पे जब ये इमर्ज हो रहे थे एज अ जूरिस्ट, ये थेरीज ये दे रहे थे, उस टाइम में, उस टाइम पर जर्मनी में ना कोई कोडिफिकेशन नहीं था, प्रॉपर कोई लॉज नहीं थे। तो उस टाइम पे ये, ये भी चाहते थे कि जो है वहाँ पर एक, अ, सबके लिए सिमिलर लॉज बन जाए। अब सिमिलर लॉज सब जगह की तो स्पिरिट अलग है, सब जगह के लिए सिमिलर लॉज कैसे हो सकते हैं, तो वहाँ पर इनकी बात के साथ जो है क्रिटिसिज्म हुआ था। Now we'll talk about sir Henry Maine, ठीक है। हेनरी मेन को इंग्लिश हिस्टोरिकल स्कूल का फाउंडर माना जाता है बेसिकली, ठीक है। अब मेन का और इंडिया का ना एक बड़ा, अ, क्या है लेन देन है। कैलकाटा यूनिवर्सिटी में भी ये रहे हैं एज अ प्रिंसिपल या एज अ चेयरमैन जो आप कहेंगे। एंड उसके बाद इन्होंने गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया 1861 से लेकर 1869 तक, 1861 में जब इंडियन काउंसिल एक्ट आई थी उस टाइम पर इन्होंने as a law member with a governor general और उसकी काउंसिल में लॉ मेंबर इंट्रोड्यूस करा था councils of India act 1860, Indian council act nineteen eighteen nine sixty one में। मैंने इतना ज़्यादा ब्लंडर बोल दिया। इंडियन काउंसिल एक्ट 1861 ने क्या कहा था कि एक आपका लॉ का मेंबर यानी कि लीगल बैकग्राउंड का member governor general and council में होना चाहिए। तो he was a member for 8 years, ठीक है। तो इनका इंडियन लीगल, अ, सिस्टम से बड़ी अंडरस्टैंडिंग और बड़ा you know close का रिश्ता माना जाता है हेनरी मेन का। इनके जो आइडियाज़ हैं वो सेविग्नी और मॉन्टेस्क्यू से मिलते हैं, बट इन्होंने क्या चीज़ अवॉइड कर दी कि उन्होंने ना रोमन लॉज को बहुत ज़्यादा फेवर करा था। जब आप डीप एनालिसिस करते हो मॉन्टेस्क्यू और सेविग्नी की, तो उन्होंने रोमन लॉज को बहुत ज़्यादा, अ, फेवर करा है, बहुत ज़्यादा बात करी है उनकी। हेनरी मेन ने वहाँ पर उनसे रिलेट नहीं करा था, ठीक है। हेनरी मेन ने बोला है कि चार तरीके से, चार लेवल पे डेवलपमेंट होता है लॉ का, और उसके बाद कैसे डेवलपमेंट होता है वो भी मैं बताता हूँ आपको। ऐसे बोला हुआ है इसने। पहली चीज़ तो इसने बोली कि लॉ एक कमांड है जो आपका रूलर दे देता है। क्यों? क्योंकि उसके पास डिवाइन इंस्पिरेशन है। पहले ये नहीं मानते थे लोग कि राजा के सपने में भगवान आता है, राजा ने, राजा को भगवान ने भेजा है एंड राजा जो भी चीज़ कर रहा है वो गलत नहीं कर सकता है। तो he is under the divine inspiration. उसके बाद जो वो कमांड देता है, अब हम ओवर द इयर्स कमांड को फॉलो ही करते आ रहे हैं, वही लॉज बनते आ रहे हैं, सालों से वही हो रहा है, तो वो चीज़ क्या हो जाती है, वो आपकी कस्टमरी लॉ का शेप ले लेता है। क्यों? क्योंकि कस्टम्स का भी तो यही, अ, एसेंशियल्स है ना कि पुराने होने चाहिए, कंटिन्यूटी में फॉलो होने चाहिए, ऐसे। उसके बाद इन्होंने बोला कि ऐसे लोग हैं जो आपको आपके कस्टम्स के बारे में, आपके रिलीजियस मैटर्स पे आपको बताते हैं। प्रिस्ट, पोप, यानी कि अगर हम इसको हिंदी में देखें तो आपके पंडित जी हो गए, काजी, मौलवी, मुफ्ती, ये लोग आपको जो आपके रिलीजियस नेचर के बारे में बताते हैं कि भाई हमारा धर्म क्या है एंड सारी चीज़ें। And the fourth stage is of code.
सोलनेटिक कोड या टेबल्स जो रोमन में दे रखे हैं ट्वेल्व टेबल्स, क्या है ये आपके कुछ डूज एंड डोंट्स हैं कि आपको ऐसे ऐसे करना है। चलो जी, चार स्टेजेस में डेवलपमेंट हो गया, व्हाट अबाउट आफ्टर दैट? तो उन्होंने क्या किया कि चौथे स्टेज के बाद जो है ना आपकी सोसाइटी डिवाइड होने लग जाती है। किसमें? दो सोसाइटीज़ में बढ़ती है आपकी सोसाइटी। एक होती है स्टैटिक सोसाइटी, बेसिकली थोड़ी सी आ, कहते हैं ना हम नैरो माइंडेड, पुरानी धारणा रख, पुरानी सोच रखने वाले कि आदमी ने जो कह दिया वही होना है, ऐसे कपड़े नहीं पहन सकती हैं औरतें, बाहर नहीं जा सकती हैं, राजा का बेटा राजा बनेगा, और अगर कोई जूते बनाता है, कोई कॉबलर है तो उसका बेटा कॉबलर ही बनेगा। ये वाली चीज़, ये स्टैटिक सोसाइटी की आप वहीं पर हो, आप बढ़ना नहीं चाह रहे हो, आप जिस घर में पैदा हुए आपको वही, आपको, आपके पास और कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, आपके पास और अच्छा करने का पोटेंशियल है, बट आप उस घर में पैदा हुए तो आप कुछ और नहीं करोगे, आपका वही स्टेटस होगा। That was your static society. और उसके बाद उन्होंने बात करी कि उसके बाद आती है प्रोग्रेसिव सोसाइटी। आप लीगल फिक्शंस में आप आगे बढ़ रहे हो, you are becoming, I am not saying आप पुरानी सोच के तो आप गलत हो, आप मॉडर्न नहीं, मैं ऐसा कुछ नहीं कह रही हूँ, don't need to hurt your sentiments anything, ठीक है। बात ये कि आप क्या है, आप आगे प्रोग्रेस कर रहे हो, आप चाहते हो कि मैं ये काम कर रहा हूँ तो ज़रूरी नहीं मेरा बच्चा भी यही काम करे। मेरे बच्चे के अंदर अगर पोटेंशियल है तो वो जितना चाहे उतना अचीव करे। मैं क्या कर रही हूँ, मैं आगे बढ़ा रही हूँ सोसाइटी को इन अ राइट डायरेक्शन कि सब लोग खुश हैं, सब अच्छा पार्ट कर रहे हैं, सारी चीज़ें। स्टैटिक सोसाइटी में एक फैमिली का क्या स्टेटस है उसके हिसाब से उनके राइट्स एंड ऑब्लिगेशंस होते थे, but when we went to the progressive society, वहाँ पर जो आदमी जो काम कर रहा था उसके अकॉर्डिंगली उसके राइट्स एंड ऑब्लिगेशंस हो गए। तो आपको कहीं पर भी एग्जाम में ये क्वेश्चन मिलता है, अगर कोई भी पॉइंट पे स्टैटिक सोसाइटी या फिर प्रोग्रेसिव सोसाइटी की बात करी गई और वो ये पूछ रहा है कि ये किसने कहा है, तो you always have to go with Henry Maine, ठीक है। इन्होंने एक स्टेटमेंट भी दिया था, the movement of progressive societies है has therein been a movement from status to contract. क्यों स्टेटस टू कॉन्ट्रैक्ट क्यों? क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट इसके मैं कोई काम कर रही हूँ तो उसमें मेरी राइट्स एंड ऑब्लिगेशंस होती हैं। तो प्रोग्रेसिव सोसाइटी में वो कॉन्ट्रैक्ट ने जगह ले ली है। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अगर कोई और डाउट है तो please let us know in the comment section. आप चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you so much for watching.